और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala मैंने सिंघाड़े के द्वारा तैयार Achar recipe. सर्दियों का मौसम शुरू होते ही सिंघाड़ा मार्केट में आपको आसानी से मिल जाता है और इसी के द्वारा अचार को बना के तैयार किया जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। सिंघाड़े का अचार आप पराठा के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए, दाल चावल के साथ, सभी के साथ इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। सिंघाड़े को हमने क्रंची अचार बना के तैयार किया जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़ी समय थोड़ी सामग्री के अंदर ये अचार बन के तैयार हो जाता है। एक बार आपने इसे ज़रूर ट्राई करना है। तो चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं सिंघाड़े के द्वारा तैयार Achar recipe. सिंघाड़े का अचार एकदम से परफेक्ट बन के तैयार हो, इसके लिए हमने छोटी छोटी बातों को आपके साथ शेयर किया। आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको एकदम से क्लियर रहेगा और अचार एकदम से परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो सबसे पहले दो के जी हमने सिंघाड़ा ले लिया था। इसको आधे घंटे के लिए हमने पानी के अंदर भिगो दिया था। सिंघाड़ा पानी वाला फल है तो इसके ऊपर की जो भी गंदगियाँ हो वो पानी के द्वारा एकदम से साफ़ हो जाए। तो इसको हमने चार से पाँच बार धुल के साफ़ करके एक छन्नी के अंदर निकाल के रख दिया था। अब हमने भगोने के अंदर एक लीटर पानी को रख लिया है और इसके अंदर सारे पीस सिंघाड़े को डाल देते हैं। यहाँ आपको बता दें, आप चाहे तो पानी के अंदर इस तरीके से सिंघाड़े को डाल के चेक कर सकते हैं। जो भी सिंघाड़ा पानी के अंदर नीचे बैठ जाए उस सिंघाड़े को साइड कर दीजिए, बाकी सिंघाड़े को उबाल के तैयार कर लेना। पूरे सिंघाड़े को हमने भगोने के अंदर डाल दिया। आपको बता दें, अचार जब भी आप कोई भी बनाइए तो हमेशा उसको छिछले और बड़े बर्तन के अंदर पका के तैयार करिए। प्रेशर कुकर के अंदर इसको बिल्कुल नहीं पकाइएगा, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा पका देंगे तो इसका अचार उतना परफेक्ट नहीं बनेगा। और इसको उबाल आने के बाद हमने छः से आठ मिनट तक पका के तैयार कर लिया। इस तरीके से देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और पूरी सिंघाड़े को निकाल के एक छन्नी के अंदर रख लेते हैं। पंद्रह से बीस मिनट तक हमने इसको इसी तरीके से रहने दिया था। उसके बाद सिंघाड़े को कट करके तैयार कर लेते हैं। तो जो इसके दोनों साइड के कांटे वाले हिस्से होते हैं उसको निकाल देते हैं और निकालने के बाद इसको दो हिस्से में कट करके तैयार कर लेते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी सिंघाड़े को भी हमने कट करके तैयार कर लेना। सिंघाड़े का अचार आप जब भी बना के तैयार करिए तो मुलायम और ताज़े सिंघाड़े के द्वारा ही बना के तैयार करेंगे तो एकदम से क्रंची अचार बन के तैयार होता है। और इस तरह इसके जो कांटे होते हैं इसको हमने फेंक देना है। अब सिंघाड़े को करीब तीन से चार घंटे तक हमने सुखा के तैयार कर लेना है। इसी के साथ सौ ग्राम हमने मिर्ची ली थी, इसके डंठल को निकाल दिया। दो बार इसको भी धुल के साफ कर देते हैं। सिंघाड़े के साथ इसको भी हमने सुखा के तैयार कर लेना है। जब तक ये दोनों सूख के तैयार होते हैं, इधर हमने मसालों को देख लेना है। ये सारे मसाले हमने दो के जी सिंघाड़े के लिए लिए हैं। अगर आप एक के जी सिंघाड़ों को बनाना है तो इन मसालों को आधा कर लीजिएगा और अगर चार से पाँच के जी सिंघाड़े को बनाना है तो इन मसालों को दुगना कर लीजिएगा। इसके लिए हमने दो पूती लहसुन लिया है, चार टेबल स्पून इसके लिए पीली वाली सरसों ली। आप चाहे तो काली वाली सरसों या राई को भी ले सकते हैं।
पाँच से छः टेबल स्पून इसके लिए हमने साबुत वाली धनिया लिया है और पाँच से छः टेबल स्पून इसके लिए हमने सादा वाला नमक लिया है। अचार आप कोई भी बनाइए, उसके अंदर नमक थोड़ा सा ज़्यादा पड़ता है। दो टेबल स्पून इसके लिए हमने हल्दी पाउडर लिया है, एक टेबल स्पून इसके लिए हमने रेड चिली पाउडर का उपयोग किया है। एक टेबल स्पून हमने मंगरेल लिया, आधा टेबल स्पून अजवाइन लिया है, दो टेबल स्पून इसके लिए हमने जीरे का उपयोग किया, चार टेबल स्पून इसके लिए हमने जामुन का सिरका लिया है। जामुन का और गन्ने का सिरका कैसे बना के तैयार किया जाता है, इसकी रेसिपी हमने आपके साथ शेयर की है। साथ ही साथ चार टेबल स्पून इसके लिए हमने सौंफ लिया है। दो के जी singhare ka achar बना के तैयार कर रहे हैं तो इसके लिए 200 ग्राम हमने सरसों का तेल लिया है। एक के जी SINGHARE के लिए 100 ग्राम एकदम से परफेक्ट तेल होता है। हमने इसको कच्चा उपयोग किया, आप चाहें तो इसको पका के ठंडा करके भी इसके अंदर ले सकते हैं। जो हमने साबुत मसाले लिए इन सारे मसालों को एक एक कर कर ड्राई रोस्ट करके तैयार कर लेना है। तो गैस पे हमने एक पैन रख दिया, पैन गर्म हो गया तो सबसे पहले इसके अंदर साबुत धनिया को डाल देते हैं और करीब दो मिनट तक इसको गैस की लो टू मीडियम फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करके तैयार कर लेते हैं। जैसे जैसे मसालों का साइज है उसी तरीके से मसालों को भून के तैयार करते जाते हैं और एक एक मसालों को थाली के अंदर निकालते जाते हैं। इस तरीके से देखिए सौंफ भी भून के तैयार हो गई। अब इसके अंदर हमने पीली वाली सरसों डाल देना, साथ साथ जीरा को भी डाल दिया। कुछ सेकंड भूनने के बाद इसको भी थाली के अंदर निकाल लेते हैं और गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। और उसके बाद जो हमने मंगरेल लिया एक टेबल स्पून और आधा टेबल स्पून अजवाइन लिया, इन दोनों को इसके अंदर डाल देते हैं। कुछ सेकंड इसके अंदर चला देने से थोड़े से गर्म हो जाते हैं और इनकी तासीर भी थोड़ी सी चेंज हो जाती है। इसको हमने भून के नहीं तैयार करना है, इसको इसी पैन के अंदर रहने देते हैं। अब जो हमने मसालों को भून के तैयार किया था ये ठंडे हो गए हैं, इनको रखे हुए लगभग दस मिनट हो गया है। मसालों को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद इसको दो बैच में पीस के तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से पिसे हुए मसाले एकदम से परफेक्ट और दरदरे पीस के तैयार होते हैं। एक बैच को निकाल के एक बोल के अंदर रख लेना है और दूसरे बैच को भी इसी तरीके से दरदरा पीस के तैयार करके इसको भी बोल के अंदर निकाल लिया। इस तरीके से देखिए अचार का मसाला बन के तैयार हो गया है। इसके द्वारा आप किसी भी अचार को बना के तैयार कर सकते हैं। और इधर जो हमने सिंघाड़ा रखा था धूप में सूखने के लिए, इसको लगभग हमने चार घंटे के लिए धूप में सुखा के तैयार किया है। तरीके से SINGHARE को अगर आप सुखा के बना के तैयार करेंगे तो ये अचार पूरे साल सुरक्षित रहेगा। अब इसके अंदर जो हमने मंगरेल और अजवाइन को ड्राई रोस्ट करके रखा है, इसको सबसे पहले इसके अंदर डाल देते हैं। साथ ही साथ जो हमने 100 ग्राम हरी मिर्च को सुखा के तैयार किया था, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। अब जो हमने मसाले को पीस के तैयार किया, उसमें से थोड़े से मसाले को रोक के बाकी पूरे मसाले को इसके अंदर डाल देते हैं। बाद में ज़रूरत लगेगी तो इस मसाले को भी इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही साथ अब इसके अंदर पिसी हुई हल्दी पाउडर को डाल देते हैं, रेड चिली पाउडर को डाल देते हैं। जो हमने नमक लिया है पूरे नमक को इसके अंदर डाल देते हैं। और साथ ही साथ जो हमने लहसुन लिया था इसको हमने पहले नहीं पीस के तैयार किया था। अब हमने लहसुन को उसी जार के अंदर डाल देना, बिना पानी डाले दरदरा पीस के तैयार कर लेते हैं। और इस पूरे लहसुन के पेस्ट को निकाल के भी इसके अंदर इसको हमने डाल देना है।
अब जो हमने चार टेबल स्पून सिरका लिया है जामुन का, इस सिरके को भी इसके अंदर डाल देते हैं। और जो हमने तेल लिया है 200 ग्राम सरसों का कच्चा, चार टेबल स्पून तेल को रोक के बाकी पूरे तेल को इसके अंदर हमने डाल देना है। आप इस तरीके से एक बार सिंघाड़े का अचार बना के तैयार करिए, ये पूरे साल सुरक्षित रहेगा। अचार की ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसी तरीके से करीब तीन से चार मिनट तक हमने अचार को अच्छी तरीके से मसालों और तेल के साथ मिला के तैयार कर लेंगे। तो पूरे सिंघाड़े के ऊपर ये मसाले और तेल अच्छी तरीके से सिरका भी लग जाता है, जिससे जब आप अचार को रखते हैं तो पूरे साल ये सुरक्षित रहते हैं। देखिए, अचार के अंदर मसाले एकदम से परफेक्ट है, तो जो बचा हुआ मसाला है आप इसके द्वारा किसी दूसरे अचार को बना के तैयार कर सकते हैं या फिर इसके द्वारा भरवा कलौंजी को भी बना के तैयार कर सकते हैं। अब अचार को पूरे साल सुरक्षित और स्टोर करने के लिए आप कोई भी कांच का बर्तन ले लीजिए, उसको अंदर से अच्छी तरीके से तेल के द्वारा ग्रीस कर लीजिए। जो कटोरी के अंदर हमने चार टेबल स्पून तेल को बचा के रखा था, उस तेल के द्वारा जार को हमने अच्छी तरीके से अंदर से ग्रीस करके तैयार कर लेना है। उसके बाद इसके अंदर जो हमने अचार को बना के तैयार किया है, थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर पूरे अचार को भर देते हैं। एक अचार पूरी तरीके से साल भर सुरक्षित रहे, इसके लिए इसके ऊपर एक कॉटन का आप कपड़ा रख दीजिए। कपड़े को अच्छी तरीके से बांध दीजिए या फिर इस तरीके से रबड़ बैंड भी लगा लीजिए और सुबह इसको आप धूप में रख दीजिए और शाम को इसको हटा लीजिए। जब शाम को आप इसको हटाइए तो इसके ऊपर ढक्कन को लगा लीजिए और अच्छी तरीके से इस तरीके से सिंघाड़े के अचार को अंदर ही मिला लीजिए और दोबारा सुबह फिर इसको आप धूप में रख दीजिए, इसके ऊपर कपड़े को बांध दीजिए। इस तरीके से कम से कम आप इसको तीन दिन और अधिक से अधिक पाँच दिन तक धूप में रख देंगे तो ये अचार पूरे साल सुरक्षित रहेगा। इस तरीके से देखिए चार दिन बाद ये अचार एकदम से परफेक्ट बन के तैयार हो गया। इसको आप अपने खाने में शामिल कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अचार को बनाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखिए। जब आप अचार को बना के तैयार करिए, मसालों को बहुत ज़्यादा हमने नहीं भूनना है और अचार को बनाते समय हाथों को धुल के साफ करके पोंछने के बाद ही अचार को बना के तैयार करिए। आप अचार को स्पून की सहायता से निकालिए, बार बार अचार के अंदर हाथ को नहीं डालना है। इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो एकदम से परफेक्ट अचार बन के तैयार होगा। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।